Hey guys welcome back to the channel. बात करेंगे Personality Theories की, Personality से रिलेटेड बात करेंगे। अब आपको लगता होगा बहुत छोटी सी चीज़ है Personality, बट नहीं, इसके ऊपर बहुत सारे स्कॉलर्स ने अपनी अपनी थियरीज दी हैं, इसके ऊपर काम दिए हैं, अपने टाइप्स दिए हैं, तो उनको हम डिस्कस करेंगे अपनी इस वीडियो में। Personality अपने आप में ही एक वास्ट टॉपिक है। हो सकता है आने वाली फर्दर वीडियोस, तीन चार वीडियोस Personality से ही रिलेटेड हो, Personality की थियरीज और Personality को मेजरिंग स्केल से रिलेटेड, क्योंकि Personality को मेज़र करने के लिए भी कुछ स्केल्स दिए हुए हैं स्कॉलर्स ने, उनसे रिलेटेड। तो बात करेंगे Personality होता क्या है। अब आपसे अगर मैं पूछूँ Personality क्या होता है, so Personality is the combination of behaviour, emotion, motivation, thought pattern that defines an individual. Personality में सिर्फ आपका आउटर लुक नहीं आता। नाउअडेज लोगों को लगता है कि Personality का मीनिंग है अच्छे कपड़े पहनना, बहुत मेकअप करना या खूबसूरत दिखना, स्टाइल बनाना, जेल लगाना बालों में, ये सब Personality में आता है। बट नहीं, ऐसा नहीं है। Personality में क्या-क्या आता है, वो कंप्लीट बिहेवियर का कॉम्बिनेशन होती है Personality. आपके इमोशंस का, आपके नेचर का, आपके में मोटिवेशन लेवल कितना है, आपके थॉट के पैटर्न का, तो इन सब का जो एक मिला जुला कॉम्बिनेशन है, we call them Personality. I hope ये क्लियर हो गया होगा। The term Personality is derived from Latin word, ठीक है, लेटिन वर्ड से आया है, और जो वर्ड है कहाँ से आया है, पर्सोना। पर्सोना से ही Personality बना है, राइट। और पर्सोना का मीनिंग होता है मास्क दैट एक्टर्स वेयर। एक मास्क, पर्सोना का क्या मीनिंग होता है, एक मास्क। और कहीं ना कहीं, अ, जो Personality है इसे भी मेजर करती है। कुछ लोग internally they are not good, but दुनिया को वो कैसे दिखाते हैं, that they are very smart, बहुत अच्छे हैं, बहुत हेल्पिंग हैं, बहुत चेयरफुल हैं। बोलते हैं ना दो चेहरे होना लोगों के, तो उसी चीज़ को यहाँ पे मेंशन किया गया है। कुछ लोग होते हैं वो थोड़े से एग्रेसिव होते हैं, तो लोगों को लगता है नहीं नहीं ये तो बिल्कुल अच्छे इंसान नहीं है, लेकिन रियलिटी क्या है, वो तो एक सिर्फ एक आउटर चीज़ है, हो सकता है वो इंसान अंदर से बहुत अच्छा हो, है ना। तो यहाँ पे जो पर्सोना का मीनिंग है, पर्सोना मीन्स होता है मास्क। अब Personality की कुछ थियरीज हैं, जैसे कि साइक साइकोडायनामिक थियरी, ट्रेट थ्योरी और टाइप थियरी। ये बहुत सारी थियरीज़ हैं। तो सबसे पहले जिसने Personality की बात की है उनका नाम क्या है, हिपोक्रेट। हिपोक्रेट ने एक थियरी दी थी Personality की, और उनकी Personality की जो थियरी थी उसको भी हिपोक्रेटिक्स थियरी के नाम से जाना जाता है। हमेशा याद रखना कि Personality के बारे में सबसे पहले डेफिनेशन और सबसे पहले थियरी किसने दी थी, हिपोक्रेट ने दी थी। ये बात आपको हमेशा माइंड में रखनी है।
They classified personality on the basis of fluid. इन्होंने Personality को फ्लूइड के बेसिस पे किया, जैसे कि हॉर्न की एक थ्योरी थी ना फ्लूइड और क्रिस्टल इंटेलिजेंस में, तो इन्होंने उसी फ्लूइड के बेसिस पे Personality का क्लैरिफिक क्लासिफिकेशन किया है, मतलब कि डिवीज़न किया है। According to Hippocrates personality is divided into four parts. ठीक है, सेंगवाइन, पहले तरह के लोगों को क्या बोलते हैं, सेंगवाइन, और इसको इन्होंने कंपेयर किया है किसके साथ, ब्लड के साथ। अब देखिए सेंगवाइन कैसे है, इसकी क्या करेक्टरिस्टिक्स है और ब्लड के साथ क्यों कंपेयर। ऐसे लोग कौन से होते हैं, आशावादी इसको हिंदी में बोलते हैं, ऑप्टिमिस्टिक आशावादी होते हैं, एक्सट्रोवर्ट होते हैं, सबसे घुलते मिलते हैं, हमेशा खुश रहते हैं, होपफुल रहते हैं, मतलब पॉजिटिविटी से भरे होते हैं। तो ऐसे लोगों के क्या बोलते हैं, सेंगवाइन। और सेंगवाइन जो है इनको ब्लड के साथ रिलेट किया, जैसे कि बोला ना मैंने on the basis of fluid के बेसिस पे इसका क्लासिफिकेशन किया है, तो इसको ब्लड से रिलेट किया है। जैसे कि ब्लड होता है ना रेड ना, symbol of happiness, glory, red colour को वैसे भी इसी तरह का सिंबल माना जाता है। देखिए शादी में भी ब्राइड्स जो होती हैं वो रेड कलर को ज़्यादा प्रेफरेंस देती हैं कंपैरिजन टू अदर कलर। देखिए फैशन के हिसाब से तो चीज़ें बदलती हैं, लेकिन रेड कलर की अपनी अलग इंपॉर्टेंस है। तो यहाँ पे जो सिंगवाइन मतलब कि जो आशावादी लोग हैं उनको इसी तरीके से देखा जाए, बहुत चीयरफुल, हैप्पी, एक्सट्रोवर्ट, आशावादी, ऑप्टिमिस्ट, तो इस तरीके से। तो ये हुआ इनका फर्स्ट पॉइंट। अब जैसे कि फोर पार्ट्स में डिवाइड किया तो इनका दूसरा क्या है, कॉलरिक। कॉलरिक को इन्होंने कंपेयर किया है येलो बाइल के साथ, जो कि लीवर से सिक्रीट होता है। जो साइंस स्टूडेंट होंगे वो समझ पा रहे होंगे, नहीं तो आपने नाइन टेन तक तो साइंस पढ़ी ही है। इसमें कैसे लोग आते हैं, इसमें आते हैं extrovert, angry, irritable, strong, passionate. तो ये किसके अंदर आ जाता है, ये कॉलरिक। कॉलरिक के अंदर आ जाते हैं एक्सट्रोवर्ट, एंग्री मतलब गुस्सा करने वाले लोग, ऐसे लोग जो इरिटेट कर देते हैं, स्ट्रॉन्ग जो बहुत बॉडीली स्ट्रॉन्ग होते हैं, पैशनेट होते हैं काम के टूवर्ड्स, बस इन लोगों को गुस्सा जल्दी आता है, बाकी इरिटेट भी हो जाते हैं जल्दी से। जैसे कि अगर इनके अकॉर्डिंग काम ना हो तो ये लोग बहुत जल्दी इरिटेट भी हो जाते हैं। ठीक है, और इसको येलो बाइल के साथ कंपेयर किया है किसने, हिपोक्रेट ने अपनी थियरी के अंदर। Now we have point number three. Point number three क्या बोलता है, पॉइंट नंबर थ्री है आपका फेलेगमेटिक। फेलेगमेटिक जो है, फेलेगमेटिक में कौन से तरह के लोग आते हैं? इंट्रोवर्ट आते हैं। देखिए इससे पहले एक्सट्रोवर्ट थे, ये इंट्रोवर्ट है। इंट्रोवर्ट, कोल्ड, काम, ठीक है, slow, emotionally strong, lazy type, always happy. ठीक है, ये लोग कैसे होते हैं? इंट्रोवर्ट होते हैं, सिर्फ अपने से मतलब रखते हैं, शांत रहते हैं, धीरे बोलते हैं, काम को सोच समझ के करते हैं। ये इमोशनली बहुत स्ट्रांग होते हैं, बोलते कम है, लोगों से मिलते जुलते कम है, लेकिन इमोशनली जो इनका सेटलमेंट होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। कुछ कुछ लेज़ी टाइप होते हैं और हमेशा खुश रहते हैं। अब जिसका लास्ट है वो क्या है? मेलनकॉली। मेलनकॉलिक कौन से लोग होते हैं? ये इंट्रोवर्ट होते हैं, सैड होते हैं। देखिए ये सैड होते हैं, उदास रहते हैं, डिप्रेस्ड रहते हैं, इमोशनली और बॉडीली दोनों तरीके से वीक होते हैं। कौन? मेलनकॉली। और इसको जो हिपोक्रेट थे इन्होंने ब्लैक वाइल से, ब्लैक बाइल से इसको क्या किया था? कंपेयर किया था। जैसे ब्लैक बाइल होता है उसी तरह से मेलनकॉली जो Personality के लोग हैं वो रहते हैं। तो इस तरीके से जो हिपोक्रेट्स की थियरी थी, Hippocrates theory जिसको बोला जाता है, उसने on the basis of fluid classification किया था Personality का, जिसमें उन्होंने फोर टाइप्स दिए थे, सैंगवाइन, कॉलरिक, फेलिगमेटिक और मेलनकॉलिक। ये कंप्लीट हो गया। अब हम आ, मैं होप करती हूँ कि हम नेक्स्ट उस पर चलते हैं। तो नेक्स्ट है स्प्रेंगर्स की थियरी। स्प्रेंगर्स एक जर्मन फिलोसोफर थे, ये आपको ध्यान रखना है। देखिए हम जितनी थ्योरीज को इसमें कवर कर पाएंगे करेंगे, नहीं तो कंटिन्यू नेक्स्ट वीडियो में रहेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। स्प्रेंगर थियोरी क्या है? स्प्रेंगर थियोरी जो दी थी स्प्रेंगर ने दी थी, ये जर्मन फिलोसोफर थे और साइकोलॉजिस्ट थे। इनकी एक बुक थी जिसमें इन्होंने टाइप्स ऑफ मैन की बात की। इन्होंने टाइप्स ऑफ थियरी की बात नहीं की है, इन्होंने टाइप्स ऑफ पीपल Personality की बात नहीं की, इन्होंने टाइप्स ऑफ मैन की बात की है। इनकी बुक का ही नाम था टाइप्स ऑफ मैन। तो पूछ सकते हैं कि स्प्रेंगर की बुक का नाम क्या था, तो टाइप्स ऑफ मैन। टाइप्स, और इसमें इन्होंने कितने टाइप्स की बात की थी? इन्होंने सिक्स टाइप्स की बात की थी स्प्रेंगर ने। Spranger classified personality based on interest. इन्होंने लोगों के इंटरेस्ट को ध्यान में रखकर ही अपनी Personality की जो ये सिक्स टाइप ऑफ मैन दिए थे, ये लोगों की Personality को ध्यान में रख कर दिए थे, ठीक है। सबसे पहले देखिए थियोरिकल, ठीक है, economic type, aesthetic type, social type, political और रिलीजियस, ये सिक्स टाइप है जिनकी इन्होंने बात की थी। अब वन बाय वन हम इनको डिस्कस करेंगे डिटेल में, क्योंकि आपको कंसेप्ट को समझना इंपॉर्टेंट है। Side by side if you want to make notes तो डेफिनेटली आप नोट्स बना सकते हैं।
पहला देखिए थ्योरिकल। थ्योरिकल जैसे थ्योरी से रिलेटेड, इसमें ज़्यादातर पढ़ाकू टाइप लोग आते हैं। शॉर्ट में अगर मैं बोलूँ तो हमारी डे टू डे लाइफ में they are theoretical in nature and avoid social and political participation. ऐसे लोग सोशल और पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को अवॉइड करते हैं, ज़्यादा ज़्यादा उन्हें लोगों के घर जाना, मिलना, शादी फंक्शन अटेंड करना, पॉलिटिकली पार्टीज़ को लेके अपने व्यूज़ देना या पॉलिटिकली इन्वॉल्व होना या डिबेट्स देखना टीवी में, न्यूज़ देखना, ये लोग थोड़ा कम पार्टिसिपेटिव होते हैं क्योंकि ये अपने काम में बिजी रहते हैं। जैसे कि आप मैथमेटिशियंस को देख लो, साइंटिस्ट को देख लो और डॉक्टर्स को देख लो, तो इस और कुछ टीचर्स भी इसके अंदर आते हैं जिनको ज़्यादा सोशल और पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन से मतलब नहीं होता है। अब देखिए मैं एक बात बताती हूँ आपको, अभी जो हमने टाइप डिस्कस किया ना, आपको लग रहा होगा अच्छा मैं भी इसी टाइप का हूँ या मैं भी इस टाइप की हूँ, लेकिन ये देखिए ये इन्होंने थियरी दी थी, हमारा काम है इनके कंसेप्ट को पढ़ना समझना, क्योंकि पेपर में देंगे तो हमें उसी के अकॉर्डिंग काम करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा मैं आपको एक बात बताना भूल गई थी, जब हिपोक्रेट की थ्योरी दी थी, यहाँ पे पेपर में क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, जैसे कि ये चार टाइप हैं इसके, सैंग्वाइन, कॉलरिक, फेलिगमेटिक और मेलनकॉलिक। तो इसमें जैसे तीन ऑप्शन आपको ये दे दिए, एक कोई गलत ऑप्शन दे दिया, ठीक है, जैसे एक पॉलिटिकल ऑप्शन दे दिया। अब आपसे पूछेंगे which is not present in Hippocrates theory, तो इसीलिए ये नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो नाम को याद रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन कभी पूछा गया है इसी तरीके से। देखिए मेरे पढ़ाने का व्यू सिर्फ ये नहीं है कि आप टेट क्लियर करें, कि आप ctet क्लियर करें, यूपी टेट क्लियर करें, htet क्लियर करें, आर टेट क्लियर करें। मैं थोड़ा डेप्थ में पढ़ाती हूँ क्योंकि क्लियर करने के बाद आपको टीचिंग एग्जाम में ही तो बैठना है। बीएड वाले बच्चे भी यहाँ पे, टीचिंग एग्जाम वाले बच्चे भी हैं, तो आपको वो भी तो क्रैक करना है कि नहीं करना, इसीलिए ताकि आपकी वो चीज़ें भी इंक्लूड हो जाएँ। अब देखिए हम थ्योरेटिकल की बात कर रहे थे कि इसके अंदर वो चीज़ें आ जाती हैं जो थ्योरी से रिलेटेड होती हैं, जो लोग सोशल और पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को ज़्यादा पसंद नहीं करते। नेक्स्ट पॉइंट है इसका economic type man. Economic type में क्या आ जाता है, ऐसे लोग those always interested in money matters, ऐसे लोग जो हमेशा अक्सर पैसों से रिलेट करते हैं, पैसों में घुसे रहते हैं या पैसों के मैटर पे ही ज़्यादा बातचीत करते हैं, तो उनको क्या बोलते हैं, इकोनॉमिकली टाइप मैन, ठीक है। क्योंकि अब ऐसा नहीं है कि बहुत सारे लोग हैं जो जॉब भी करते हैं, सही ट्यूशन भी पढ़ा रहे हैं, फिर उन्होंने बहुत सारी ऐसी साइट्स हैं जहाँ पे पैसे लगाओ फिर पैसे डबल होते हैं, ट्रिपल होते हैं, या फिर बिटकॉइन इस तरह की करेंसीज़ में या दूसरी जो टोकन्स वगैरह होते हैं इसमें, तो इस तरह के लोगों को क्या बोला जाता है, या शेयर मार्केट में लगा रहे हैं तो इनको बोला जाता है इकोनॉमिक टाइप में। Next point is aesthetic type. Aesthetic type में कैसे लोग आते हैं, एस्थेटिक टाइप में आते हैं they are the lover of beauty, nature and art. ऐसे लोग जो ब्यूटी को बहुत पसंद करते हैं, जो नेचर को पसंद करते हैं, उनसे प्यार होता है, उनको आर्ट से प्यार होता है, तो इस तरह के लोगों को क्या बोला जाता है, एस्थेटिक टाइप मैन। ऐसा बोला है किसने, स्प्रेंगर ने, ठीक है।
नेक्स्ट सोशल, इनकी जो ये पॉइंट्स है बहुत आसान है क्योंकि पॉइंट से ही इनकी डेफिनेशन क्लियर हो जा रही है। सोशल फोर्थ पॉइंट पे क्या है? सोशल। अब सोशल देखिए क्या है, they are interested in social activities. अब सोशल एक्टिविटीज़ जितनी भी होती हैं ये लोग उसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, जैसे कि मैरिज हो गया, फंक्शन हो गया, एनिवर्सरी हो गई, रिंग सेरेमनी हो गई, किसी का रिटायरमेंट पार्टी हो गया, बर्थडे पार्टी हो गया, फ्रेंड्स के साथ गैदरिंग हो गई, घूमना घूमना हो गया, पिकनिक हो गई, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। तो जो लोग सोशली ज़्यादा, अ, इन, इन्वॉल्व होते हैं इन एक्टिविटीज़ के अंदर, उनको किस में काउंट किया जाता है? सोशल टाइप ऑफ मैन में काउंट किया जाता है according to the Spranger's theory जो कि उन्होंने दी थी। I hope चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी। देखिए जो सोशल, अ, टाइप ऑफ मैन है ये बिल्कुल ऑपोजिट है थियोरेटिकल से। थियोरेटिकल में क्या था, वो सोशल और पॉलिटिकली, अ, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे, लेकिन सोशल में टोटली सोशल हैं वो, उनको बहुत पसंद है। आपने देखा होगा आसपास अपने बहन भाइयों में भी कोई बहुत ज़्यादा सोशल होता है, कोई कम होता है, ठीक है। Now we have next point friends, है नेक्स्ट पॉइंट फाइव पॉइंट है हमारा political type of man. Political, अब जैसे वर्ड है, ऐसे लोग जो पॉलिटिकली पार्टिसिपेशन में बहुत ज़्यादा रहते हैं एंड डोमिनेटिंग इन नेचर। अब देखिए ये तो बहुत फैक्ट बात है, जो लोग पॉलिटिक्स में घुसते हैं या जिन लोगों को पॉलिटिक्स में इन-, इंटरेस्ट होता है या वो उसमें इन्वॉल्व होते हैं, वो बहुत डोमिनेटिंग इन नेचर होते हैं। वो नहीं चाहते कि उनके सामने कोई और ऊपर उठे, तो वो उसको दबाने की कोशिश करते हैं, सामने वाले को रिसेसिव बनाते हैं, वो डोमिनेटिंग इन नेचर होते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारा रिलीजियस। अब देखिए जैसे कि वर्ड खुद ही बोल रहा है रिलीजियस टाइप ऑफ मैन या रिलीजियस टाइप मैन, तो रिलीजियस में देखिए क्या होता है, they devotes themselves in religious activities, जैसे कि पूजा पाठ करना, हवन करना, आरती करना, कहीं पे यात्रा करने जाना, ठीक है, भंडारा करना, भंडारे में इन्वॉल्व होना, खाना खिलाना, पानी पिलाना, लोगों की सेवा करना, मंदिर की सफाई करवाना, पुताई करवाना, ठीक है। अभी देखा अपने दिवाली थी तो बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो बड़े-बड़े मंदिरों में जाके अपने लोगों को ले जाते हैं, लेबर्स को ले जाते हैं, वहाँ की सफ़ेदी कराते हैं, वहाँ की पुताई कराते हैं, तो ये सब काम भी तो होते हैं। तो ये किसके अंदर काउंट होते हैं? ये रिलीजियस के अंदर होते हैं। ऐसे लोग जो इन सब चीज़ों के लिए, इन कामों के टूवर्ड्स डिवोटेड होते हैं, जिन्होंने अपने आप को सौंप दिया होता है इन कामों के लिए, उनको क्या बोलते हैं? रिलीजियस टाइप ऑफ मैन। अब देखिए, अ, पेपर में, क्वेश्चन पेपर में कैसे आता है। कभी, अ, जो स्प्रैंगर की थियोरी है ये आपसे ये नहीं पूछेंगे कि एस्थेटिक टाइप ऑफ मैन में क्या आएगा या सोशल टाइप ऑफ मैन में आएगा। क्यों? क्योंकि ये तो बहुत ही नो बेसिक सा क्वेश्चन है, क्योंकि इसका वर्ड ही डिफाइन कर रहा है कि इसके अंदर क्या होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन कभी भी ऐसा नहीं आता है। क्वेश्चन कैसे आएगा, जैसे कि इसके सिक्स पॉइंट आपको याद रखने हैं।
पहले पॉइंट आपने कर लिया। अब वहाँ पे नेगेटिव में क्वेश्चन पूछेगा। जब पार्ट्स वाले क्वेश्चन होते हैं ना, most of the probably negative में क्वेश्चन पूछता है। जैसे कि तीन ऑप्शन दे दिया आपको, थ्योरेटिकल दे दिया, इकोनॉमिक दे दिया, एस्थेटिक टाइप दे दिया और एक कोई और दे दिया। एक आपको Hippocrates theory से दे दिया या आपको कार्ल जंग की थियोरी से दे दिया। तो अब सोच लो नेक्स्ट ऑप्शन आपको एक्स्ट्रावर्ट दे दिया, एक्स्ट्रोवर्ट दे दिया। तो यहाँ पे आपको इनके नाम को याद रखना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो पेपर में क्वेश्चन इस तरीके से आते हैं। अभी थ्योरीज तो हमारे पास और भी बहुत सारी हैं, लेकिन इस वीडियो में कंप्लीट नहीं हो पाएंगे और वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो इसमें हमने क्या डिस्कस किया, Personality क्या होती है, Personality की थियरीज़ क्या होती हैं, हिप्पोक्रेट कौन थे। याद रखना हिप्पोक्रेट ने सबसे पहले Personality की डेफिनेशन दी थी और सबसे पहले Personality की थियरी दी थी। उनकी Personality की जो थियरी थी वो उसका क्लासिफिकेशन फ्लूइड के बेसिस पे किया था और उसको फोर पार्ट्स में डिवाइड किया था। कभी-कभी ये भी पूछ लेते हैं कि उन्होंने कितने पार्ट्स में डिवाइड किया, तो, तो उन्होंने फोर पार्ट्स में डिवाइड किया। स्प्रैंगर थियरी, स्प्रैंगर थियरी को सिक्स पार्ट में डिवाइड किया और उनकी बुक का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइप्स ऑफ मैन। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है और इसकी सीक्वेंसिंग ध्यान रखना है, जैसे कि theoretical, economic, aesthetic, social, political और रिलीजियस। मैं आपको साथ साथ में ये भी बताती हूँ कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एंड येस, uh, मैं ये एग्ज़ाम क्लियर कर चुकी हूँ on the basis of experience, और आपको पढ़ाने से पहले भी मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से हर टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस को नोट डाउन कर लिया है, उसके बाद ही मैं कंसेप्ट की बात करती हूँ। मुझे लगता है कि आपको पढ़ के इतनी बात समझ में आ रही होगी। नोट्स बना लो, बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स बना लो, अपनी अंडरस्टैंडिंग अच्छी रखो। Thank you, bye bye.